दोस्तो आलिया भट की साल दो हजार चोबिस की पहली रिलीज मूवी जिगरा है इस जेल ब्रेकर ड्रामा मूवी से काफी जादा उम्मीदे थी लेकिन इस मूवी को दर्शकों ने पहले ही दिन नकार दिया और इस मूवी की ओपनिंग भी काफी फीकी रही इस मूवी को रिल साथ दिनों के बोक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में आखिर इस मूवी ने अपने साथ दिनों में इंडिया के साथ साथ दुनिया भर से कितने रुपए की कमाई कर ली है जानेंगे इस वीडियो में वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अग जिगरा मूवी का रिलीज से पहले इस्टार कास्ट ने खूब परमोशन किया था फिलम के ट्रेलर के बाद तो लग रहा था कि ये मूवी बोक्स ओफिस पर धमा के दार ओपनिंग करेगी लेकिन दिल्चस्प बात ये है कि दसहरा रिलीज में ये मूवी सबसे बड़ी हिंद माघरों तक खीच कर लाने में नाकामयाब रही और इसी के साथ इस फिलम के रिलीज के पहले दिन से लेकर पहले हपते का कलेक्शन भी काफी निरास जनक रहा जिगरा मूवी के अगर डेवाइज कलेक्शन की बात करें तो इस मूवी ने अपने रिलीज के पहले दिन 4 55,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 वीक कम्प्लीट किया बात करें इस मुवी के पहले वीक के टोटल कलेक्शन के बारे में तो जिगरा मुवी ने अपने पहले वीक में टोटल 22 करोड 45 लाक रुपए की कमाई कर ली है जिगरा मुवी के अगर टोटल बोक्स ओफिस कलेक्शन की बात की जाए तो इस मुवी का अ इंडिया नेट कलेक्शन 22 करोड 45 लाक रुपए वही इंडिया ग्रोस कलेक्शन 27 करोड रुपए हो चुका है जिगरा मुवी ने अपने 7 दिनों में ओवर सीज से 6 करोड रुपए की कमाई की है वही बात करें इस मुवी के वर्लड वाइड कलेक्शन के बारे में तो इस में जरूर बताना कि आपको किस मूवी का बोक्स ओफिस कलेक्शन देखना है मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ